नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में। और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी खूबसूरत बना सकते हैं। और दोस्तों, इसके लिए हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग होगी आपकी यदि आप नहीं जानते हैं, या कौन सा है आपका मूलांक, यदि आपको ये जानकारी लेनी है तो उदाहरण स्वरूप आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है बारह, एक और दो को जब हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर तीन, तो नंबर तीन होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 11 अगस्त 2023। आप तो जानते ही हैं कि number 11 is a master karmic number. Number 11 बड़ा ही पावरफुल अंक होता है, खास तौर पर उन चीजों के लिए जिन्हें कि हमा-, हमारी जिंदगी में हमें अट्रैक्ट करना होता है, मैनिफेस्ट करना होता है। तो नंबर 11 जो होता है ये इतना पावरफुल अंक है कि सूर्य की ऊर्जा इसके अंदर दो रूपों में, मतलब डबल हो जाती है जस्ट। और साथ ही साथ अगर हम इसको जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर दो, जो कि है चंद्रमा की ऊर्जा। तो नंबर दो के जो स्वामी है, यानी कि जो आज की तारीख का जो मूलांक है वो नंबर दो है, जिसके स्वामी है चंद्रमा। तो एक तरफ सूर्य की ऊर्जा, एक तरफ चंद्रमा की ऊर्जा, और दोनों ही प्लैनेट हमारी प्लैनेटरी सिस्टम के सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और ज्यादा पावरफुल प्लैनेट्स हैं। तो आइए दोस्तों, आज के दिन ये प्लैनेट्स क्या इफेक्ट डाल रहे हैं और हम किस प्रकार से अपनी लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, ये आज हम जानेंगे हमारे कार्ड से। आइए जानते हैं मूलांक एक के लिए एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 11 अगस्त 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है, स्टार गेजर का कार्ड है। डिवाइन आज आपको गाइड कर रहे हैं कि आपकी जो पावर है वो बहुत अच्छी है, आपकी प्रतिभा बहुत अच्छी है अगर आप उसका सदुपयोग करते हैं। बट वास्तविकता में देखा जाए तो जितना टैलेंट आपके भीतर है आप उसका हंड्रेड परसेंट इस्तेमाल ही नहीं कर रहे हैं। फिर चाहे आपका व्यवसाय हो या आपकी नौकरी हो, या फिर मैं बात करूं पढ़ाई के क्षेत्र में भी विद्यार्थियों की अगर मैं बात करूं, कहीं ना कहीं आपको गाइड किया जा रहा है कि आप अपने टैलेंट को सबसे पहले तो पहचानें। होता क्या है कि जिस एनर्जी को हम बाहर दूसरों की लाइफ में झांकने के लिए, दूसरों के साथ कंपटीशन करने के लिए लगाते हैं, उससे बेटर है कि हम उस एनर्जी को खुद के ऊपर उपयोग करें। और सबसे पहले आज आपको गाइड किया जा रहा है कि अपने टैलेंट को पहचानें और अपने टैलेंट को पहचान कर ही आपको उस विषय पर आगे बढ़ना चाहिए और आपका जो लक्ष्य है उसे आपको ब्रॉड रखना चाहिए। अपने आसपास की परिस्थिति को देखते हुए अपने आप को आपको आज डाउन नहीं करना है, बल्कि आपको अपने सेट्स को बहुत हायर रखना है। अपने लक्ष्य को, अपने गोल के ऊपर फोकस करते हुए आज आपको काम करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। अपने ऊपर भरोसा रखें और अपने गोल्स को प्राप्त करने में लग जाएं।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 11 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, ग्रेट टीचर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको गुरुजनों की कृपा प्राप्त होने वाली है। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि आपके जो एक्सपीरियंसेस, अभी तक जो भी आपने स्ट्रगल देखा है, किसी प्रकार के दुख की घड़ी में जो आपने लेसन लिया है वो आज आपके काम आने वाला है। हो सकता है आप किसी ना किसी दूसरे व्यक्ति को गाइड करें, समझाएं, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपके जॉब में या जो भी आप काम करने वाले हैं उसमें आपका एक्सपीरियंस काउंट हो, उसमें कहीं ना कहीं जो कुछ आपने फेस किया है आज उसका जो है इस्तेमाल करने का समय आ गया है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 11 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमें कहा जा रहा है, शामिन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन थोड़ा बहुत चैलेंज आपके समक्ष आ सकता है। आप ये सोचेंगे कहीं ना कहीं जो चैलेंज भी है ना मानसिक रूप से ज़्यादा आपको डिस्टर्ब करने वाला है। आपको लगेगा कि जो टास्क है आप उसे अचीव कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। ऑफिस में जो लोगों की एक्सपेक्टेशंस है आपसे, लोगों की आपके परिवार में आपके पार्टनर की जो एक एक्सपेक्टेशंस आपसे रखते हैं कि आप उसे पूरा कर पाएंगे, फुलफिल कर पाएंगे कि नहीं, तो डिवाइन आपको आज क्या गाइड कर रहे हैं, भरोसा रखें, माइंड को नेगेटिव थॉट प्रोसेस में लेके बिल्कुल भी ना जाएं, क्योंकि आपके विचार आपकी चीज़ों का निर्माण कर रहे हैं, आपके विचार आपके जीवन में परिस्थिति घटनाक्रम का आपका निर्माण कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है, पुराने पैटर्न्स को ब्रेक करना है और परमात्मा पर भरोसा रखना है। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 11 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है, हर्मिट का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन बहुत ज़्यादा बेचैन ना होइए, बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षाएं मत रखिए, लोगों से बहुत ज़्यादा आपको एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी है, बल्कि आज आपको खुद के ऊपर काम करना है। आज के दिन आपको क्या करना है कि आपको मेडिटेशन करना है या किसी भी प्रकार से आपको ऐसा कुछ करना है, ऐसी किसी टेक्निक का उपयोग करना है जहां पर आप अपने आप को बहुत ज़्यादा पीसफुल रख सकें। कोई भी चीज़ आपको अगर म्यूज़िक, अगर आपको लॉन्ग ड्राइव, अगर आपको किसी व्यक्ति के साथ एक अच्छा स्पेंड करने से यदि आप बहुत अच्छा फील करते हैं, भीतर से खुशी महसूस करते हैं, शांति महसूस करते हैं, तो वो आपके लिए आज बहुत इंपॉर्टेंट है। जितनी ज़्यादा दौड़ भाग है उससे आज आपको एक ब्रेक लेना चाहिए। You should work on yourself और उसके बाद एक नए सिरे से आपको आज आगे बढ़ना है। तो कुल मिला के आज का दिन रिट्रीट एंड रिचार्ज का है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 11 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें कहा जा रहा है, नाइट का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको अपनी सेल्फ प्रेस्टीज, अपनी इमेज के ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है। कोई भी आप अपने मुख से ऐसे गलत शब्द ना निकालें जिसकी वजह से बदनामी हो या किसी भी प्रकार से आपको रॉन्ग वे में लिया जाए। तो आज का दिन आपको क्या ध्यान रखने की ज़रूरत है? आज का दिन आपको वाणी पर नियंत्रण रखने की ज़रूरत है। और दूसरी बात कि अगर कोई मिस्टेक हो भी गई या जा, जाने अनजाने अगर आप आपके मुख से कुछ गलत निकल भी दिया निकल भी गया तो आपको क्या करना है कि आपको उसको एक्सेप्ट करना है। उसका विरोध करने की बजाय आज आप जितना ज़्यादा सहज होकर अपनी गलतियों को मानकर आप आगे बढ़ेंगे उतना ही आज आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 11 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमें कहा जा रहा है, ब्रोकर एरो का कार्ड है, आज किसी भी प्रकार से आपको वाद विवाद में उलझने से बचना है। अपशब्दों का उपयोग नहीं करना है, बल्कि आप जितना हो सके आज पीस मेंटेन करें। This is very important for you. आज के दिन आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव फील करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा आप बेचैनी अनुभव कर सकते हैं, या आपको लगेगा जैसे किसी ने आपके साथ बिट्रे किया है, आपको धोखा दिया है, ऐसी कोई चीज़ आपके सामने जो है आ सकती है। कहीं ना कहीं लोगों की सच्चाई कि लोग सामने से तो बहुत अच्छा बन रहे हैं लेकिन वास्तविकता में वो आपकी जड़ काट रहे हैं, ऐसा कुछ आपको आज देखने को मिलेगा। तो आपको डिवाइन क्या कह रहा है कि परिस्थिति आज थोड़ी सी विपरीत है, लेकिन जब आप अपने आप को भीतर से शांत रखेंगे, किसी भी बात को ओवर रिएक्ट नहीं करेंगे, तो आज के दिन को आप इजीली बिता सकते हैं, कंफर्टेबली बिता सकते हैं। और अगर आप इस चीज़ को बैलेंस नहीं कर पा रहे हो तो कोशिश कीजिए थोड़ा सा समय जो है वो आप अकेले व्यतीत करें, जिसमें वो कार्य करें जिसमें आपको शांति मिलती है, जो चीज़ें करना आपको पसंद है। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 11 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमें कहा जा रहा है, हाई प्रीस्ट का कार्ड है, इंटेंट एंड क्रिएट। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन की एनर्जीज आपकी जो हैं वो बहुत ही शक्तिशाली हैं। आज के दिन आपको मौका मिला है अपनी चीज़ों में आगे बढ़ने का। बहुत ही अच्छे अवसर आज आपको मिल सकते हैं जिसमें आप ग्रो कर सकते हैं। जो भी आप जिंदगी में पाना चाहते हैं उस चीज़ के प्रति आज के दिन आपको अपना ध्यान लगाने की ज़रूरत है। किसी भी प्रकार की ऐसा वस्तु, ऐसी परिस्थिति या ऐसा कोई व्यक्ति जो आपको लगता है कि वेस्ट ऑफ द टाइम है, तो आज के दिन आपको ऐसे किसी भी व्यक्ति के साथ उलझना नहीं है। You should not waste your time today, बल्कि आज आप अपने समय का, अपनी ऊर्जाओं का सदुपयोग करें, वही सोचें जो आपको प्राप्त करना है, क्योंकि आज आपकी एनर्जीज बहुत ज़्यादा पावरफुल रहने वाली हैं। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 11 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है, शेप शिफ्टर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि चैलेंजेस हैं आपके समक्ष। पिछले कुछ दिनों से आप काफी कुछ मानसिक रूप से उधेड़बुन में लगे हुए हैं, तो डिवाइन आपको कह रहा है कि ये जो आपकी उधेड़बुन थी ये आपको और बेहतर इंसान बनाने वाली है और कहीं ना कहीं इससे बहुत सारे लेसन्स आपको मिले हैं। तो आज का जो दिन है वो कहीं ना कहीं इस ये जो सिचुएशन आपके समक्ष आई उसने आपके भीतर एक नए टैलेंट को उभारा जिसको कि आप नहीं जानते थे। हो सकता है कि आप अपने क्रोध पर नियंत्रण पालें, इस प्रकार का टैलेंट हो। हो सकता है आप अपनी ईगो पर नियंत्रण पालें। हो सकता है कि आप वो सिचुएशन में कोई ऐसी टेक्निक सीख गए हो, कोई ऐसी टेक्नोलॉजी सीख गए हो जिससे कि आपको जो है दूसरों पर आश्रित रहने की ज़रूरत ना हो। तो कोई भी ऐसी चीज़ हो सकती है जिसको कि आपने बीते दिनों में जो है वो हासिल किया है, वो जानकारी हासिल की है, वो विजडम हासिल की है, तो कहीं ना कहीं अब वो आपके काम आने वाली है और वो आपके करियर को, आपकी लाइफ को एक नया शेप देगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 11 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमसे कहा जा रहा है, She wolf का कार्ड है। आज के दिन आपको कहा जा रहा है एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, बशर्ते कि आप बहुत आज आपको ना गलत को गलत कहने के लिए अपने अंदर थोड़ी उग्रता आपको आज लानी होगी। लोगों से काम निकालने के लिए, काम करवाने के लिए अगर आप टीम लीडर हैं या आपके अंडर में कुछ लोग काम करते हैं तो आज के दिन आपको उनसे काम कराने के लिए थोड़ी उग्रता लानी पड़ेगी। आज के दिन आपका जो एग्रेशन है, आपका जो पैशन है, वही आपको कार्य कराएगा। अगर आपने जो है शांति बनाए रखी आज के दिन तो आपका जो कार्य फिर से टल जाएगा। जबकि आज मौका बहुत अच्छा है, अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। यदि आज के दिन आप किसी के साथ कम्युनिकेट करके अपनी चीज़ों को क्लियर करना चाहते हैं, अगर किसी प्रकार का कम्युनिकेशन गैप है तो आज का दिन बहुत अच्छा है। डिवाइन एनर्जीज आपका साथ दे रही है, स्पेशली माँ भगवती की ऊर्जाएं जो हैं वो आज आपको फुल सपोर्ट कर रही हैं, तो उनको प्रणाम करके ही आज आप कोई भी ऐसा कार्य करें। दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूँ पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 11 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण अधिक मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की एकादशी है और आज का वार है शुक्रवार।
आज के नक्षत्र की बात करें तो मृगशिरा नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात्रि में रहेगा। योग व्याघात है, दोपहर बाद तीन बज के चार मिनट तक आगे हर्षण योग है, तो योग की दृष्टि से आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है। करण बव है, शाम पांच बज के सैंतालीस मिनट तक आगे विष्टिकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के पचपन मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के सात मिनट का है। आज का राहु काल सुबह साढ़े दस बजे से लेकर दोपहर बारह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के पांच मिनट से दोपहर बारह बज के अट्ठावन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से इन्हें टाल दीजिएगा। ये हैं सुबह आठ बज के चौंतीस मिनट, सुबह नौ बज के सत्ताईस मिनट, फिर दोपहर बारह बज के अट्ठावन मिनट और दोपहर एक बज के इक्यावन मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी हो, अनिवार्य यात्रा हो, तो फिर छोटा सा परिहार करके निकलें। परिहार कैसे होगा कि पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा जौ या राई के दाने खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए, और जब ये सब करें आप सारी प्रक्रिया, तो भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। यात्रा बहुत ही शुभ मंगल में सुरक्षित रहेगी, कार्य सिद्ध होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के पैंतीस मिनट से सुबह दस बज के तीस मिनट तक, फिर दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट से दोपहर दो बज के दस मिनट तक और फिर शाम पांच बज के तीस मिनट से शाम सात बजे तक। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ और योगकारक है, तो कोई अच्छे एफर्ट्स करें, कोई अच्छी कोशिश करें, तो इन समय का ध्यान रखते हुए करें तो सफलता के चांसेस आपको ज्यादा मिलेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों वृष है, शाम चार बज के अट्ठावन मिनट तक आगे फिर चंद्रमा मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले आज कुटुंब और मित्रों के सहयोग से होंगे प्रबल। वहीं वृष राशि वालों को अपने एफर्ट से होगा बड़ा लाभ, अच्छी कोशिश कीजिए आज आप। और मिथुन राशि वाले किसी बड़े नुकसान से एकदम से बच के निकलेंगे। और कर्क राशि वालों को आज किसी बड़े निवेश से बचना चाहिए, कहीं इन्वेस्ट बिल्कुल ना करें। सिंह राशि वालों को ऑफिस में प्रमोशन और इंक्रीमेंट संभव है। वहीं कन्या राशि वाले अचानक से पा सकते हैं कोई बड़ा लाभ। और तुला राशि वाले स्वास्थ्य लाभ करते हुए नजर आएंगे। छोटी मोटी अगर हेल्थ प्रॉब्लम चल रही थी वो ठीक हो जाएंगी। वृश्चिक राशि वाले ध्यान रखें कि ज्यादा घूमना फिरना, बाहर का खाना पीना कहीं आज आपको बीमार ना कर दे। और धनु राशि वाले किसी विवाद को सुलझा लेंगे आज, जीवन साथी से आपके संबंध पहले से बेहतर होंगे। मकर राशि वाले अपने जल्दबाजी के निर्णयों से नुकसान उठा सकते हैं। और कुंभ राशि वाले घर में चल रहे विवादों पर नियंत्रण पाएंगे। वहीं मीन राशि वाले ध्यान रखें कि आपको कोई आज धोखा ना दे दे।
दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन बहुत ही विशेष उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर भी ला देते हैं और जीवन में आपको सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, एक बहुत ही सुंदर श्लोक हमारे शास्त्रों में इस प्रकार से आता है, ध्यान से समझिएगा श्लोक को कि धृति शमो दमे शोचम कारुण्य वाग निष्ठुरा मित्राणाम चान भिद्रोह सप्तता समिधय श्री है। इसका अर्थ यह है कि धैर्य, मन पर अंकुश यानी नियंत्रण, इंद्रिय संयम यानी अपने इंद्रियों को उनके विषय भोग से नियंत्रित रखना, पवित्रता यानी अपने आचरण में, अपने कर्म में बाह्य अभ्यंतर शुचि रखना, दया, मधुर वाणी और मित्र से द्रोह ना करना। मित्र से द्रोह करना बहुत बड़ा पाप है। तो ये सात चीजें अगर आप करते हैं, यानी मित्र से द्रोह नहीं करते हैं, पवित्रता रखते हैं, दया, माधुर्य, वाणी के अंदर बहुत ही अच्छी मधुरता रखते हैं, तो लक्ष्मी को ये निश्चित रूप से बढ़ा देती है। ये सात वो गुण हैं जो लक्ष्मी को बढ़ा देते हैं। दर्शकों, धन जो है वो सुमार्ग से भी आ सकता है और कुमार्ग से भी, दोनों से आया करता है। ऐसा नहीं है कि जो गलत काम करते हैं उनके पास पैसा नहीं आता, लेकिन जो कुमार्गी धन है यानी गलत रास्ते से आया हुआ धन है, उसकी आयु बहुत कम होती है, यानी वो जिस गति से आता है उसी गति से वो चला जाता है। वहीं सुमार्ग से यानी ईमानदारी से धर्म मार्ग पर चलते हुए जो धन आएगा वो चिरस्थायी होता है, वो पीढ़ी दर पीढ़ी चलता है। और सुमार्गी धन तब आता है जब आप में ये सारे गुण हो, दया हो, वाणी ऐसी हो जो दूसरों को सुख दे, मन पर इंद्रियों पर नियंत्रण अच्छा हो, आपके आचरण में शुद्धता हो, अपने कार्यों में पवित्रता हो, तो फिर आप धनी भी हो जाएंगे और वो धन जो है वो स्थायी भी रहेगा। तो ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है कि ये सारे गुण हम अपने आप में स्थापित करें। दर्शकों, अब करते हैं चर्चा उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता को, अड़चनों को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से, कॉन्फिडेंस से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आज आप सब लोग पांच छोटी कन्याओं को मिठाई या कुछ भी अच्छा सा भेंट देकर उनसे आशीर्वाद लीजिए। साथ ही साथ दोपहर बारह बज के तीस मिनट पर सवा किलो मीठे दही से भगवान शिव जी का अभिषेक करें और महामृत्युंजय मंत्र की कम से कम तीन माला जाप वहीं मंदिर में बैठ के आपको करना है। और उसके बाद में शाम पांच बज के तीस मिनट पर किसी भी वृद्धाश्रम में जाएं, सवा पांच किलो से अधिक जितनी आपकी क्षमता हो, यानी कम से कम सवा पांच किलो अधिक जितनी आपकी क्षमता हो, उतने फल वृद्धाश्रम में वितरित कर दीजिए। ये सारे कार्य अगर आप करते हैं तो आने वाला पूरा वर्ष बहुत ही सुंदर, शुभ और अनुकूल बीतेगा। ईश्वर की अनुकंपा आपके साथ बनी रहेगी, इसमें कोई संदेह नहीं।
ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को भीषण आर्थिक पीड़ाओं का सामना करना पड़ रहा है, काम धंधे में बहुत ज्यादा अड़चने आ रही हो, या वो लोग जो हर संभव प्रयास करने के बाद भी अपनी फाइनेंशियल स्थिति को नहीं सुधार पा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में भगवती आदि शक्ति की शरण लेनी चाहिए। इसके लिए करना यह है कि नित्य इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र की तीन माला का जाप आप शुरू करें और दशांश यानी कि लगभग इकतीस आहुति इस मंत्र के अंत में स्वाहा लगाकर घी और खीले यानी जो मुरमुरे होते हैं और सफेद मिठाई की दे दें, यानी थोड़ा सा घी मिलाएं, खीले मिलाएं, सफेद मिठाई इकतीस आहुति देनी है। इस प्रकार से मंत्र है, ध्यान से समझिएगा, मंत्र बहुत विशिष्ट है और बहुत तेज काम करता है। मंत्र है दुर्गे स्मृता हर्षि भीतिम शेष जंतो स्वस्थे स्मृता मति मतीव शुभाम ददासी दारिद्र्य दुख भय हारिणी का त्वदन्या सर्वोपकार करनाय सदाद्र चित्ता। मंत्र को एक बार फिर से समझते हैं। मंत्र इस प्रकार है, दुर्गे स्मृता हर्षि भीतिम शेष जंतो स्वस्थे स्मृता मति मतीव शुभाम ददासी दारिद्र्य दुख भय हारिणी का त्वदन्या सर्वोपकार करनाय सदाद्र चित्ता। इस प्रकार कुछ महीने बीतने पे, यानी दो तीन महीने बीतेंगे, आप अपनी भीषण से भीषण आर्थिक संकट से, कर्जे से, समस्याओं से बाहर निकल आएंगे। इसमें कोई संदेह नहीं है, आप करके देखिए, इसका रिजल्ट आपको खुद दिखेगा। ऐसे ही जब कोई अकारण आपको परेशान कर रहा हो, आप पर केस मुकदमे किए जा रहे हो या आपको बदनाम किया जा रहा हो, यानी सोच समझ के प्लानिंग से, षड्यंत्र से आपको परेशान किया जा रहा हो, या फिर आपको लगातार आपकी साख को गिराया जा रहा हो, आपको आर्थिक रूप से नुकसान पहुंचाया जा रहा हो, तो इस प्रकार के वैमनस्यपूर्ण कर्म अगर लगातार कोई आपके विरुद्ध करे, वो भी तब जब आप निर्दोष हो, तो उसे उचित दंड देने के लिए आपको श्री हनुमान जी की शरण लेनी चाहिए। नित्य हनुमान जी के मंदिर में गुड़ चना, धूप और एक घी का दीपक ले जाएं और वहां जाकर दक्षिण मुख होकर, यानी दक्षिण की ओर मुख करें, बैठें, अपनी पीड़ा को, अपनी समस्या को एकदम कातर भाव से, आर्त भाव से हनुमान जी को कह दें और फिर प्रार्थना करें कि जैसे आपने सुग्रीव जी, माता सीता और लक्ष्मण भैया को संकटों से बाहर निकाला था, वैसे ही मुझे भी इस महासंकट से बाहर निकालिए और इसी क्षण निकालिए। ऐसी प्रार्थना कर फिर इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र की पांच माला का जाप करें। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम नमो हनुमते रुद्रावताराय सर्वशत्रु संहारणाय सर्वरोग हराय सर्व वशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। मंत्र को फिर से समझते हैं। ओम नमो हनुमते रुद्रावताराय सर्वशत्रु संहारणाय सर्वरोग हराय सर्व वशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। दर्शकों, नित्य कुछ दिन के जाप से आप सभी समस्याओं से निश्चित रूप से बाहर आएंगे और बहुत ही जल्दी जो आपको लोग परेशान कर रहे थे वो बिल्कुल बंद हो जाएंगे। कुछ चीजों का ख्याल रखना है। एक तो सत्य आपके पक्ष में होना चाहिए, यानी कि गलती आपकी नहीं होना चाहिए। दूसरी, साधना काल में मांस मदिरा से दूर रहें और यथासंभव ब्रह्मचर्य का पालन करें। फिर देखिए हनुमान जी कृपा होती है और कैसे आप समस्याओं से बाहर आते हैं।
तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर भी ला रहे हैं और आपकी मनोकामनाएं भी पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक अंजनी जी की पुणे से। 28 सितंबर उन्नीस सौ नवासी का इनका जन्म है, सुबह सात बज के पच्चीस मिनट पुणे। और प्रश्न किया है, विवाह कब है और विवाह नहीं हो रहा अब तक, उसका उपाय बताएं, जल्दी हो जाए, और कैरियर कब सेट होगा, नौकरी कब तक लगेगी। तो दो प्रश्न इन्होंने किए हैं। देखिए अंजनी जी, आपके लग्नेश बुध जो है वो अस्त है और लग्न में ही बैठे हैं सूर्य के साथ। तो कहने को तो ये सूर्य बुध यानी बुधादित्य योग बन रहा है, लेकिन लग्नेश यहाँ अस्त हो जाते हैं। यही जो लग्नेश है ये आपकी दशम भाव का स्वामी भी है, तो करियर के मालिक भी यही है, तो करियर की गति को एकदम धीमा कर रहे हैं। विवाह में विलंब के दो बड़े कारण हैं, एक तो शनि की दृष्टि सप्तमेश और लग्नेश पे दोनों पे सीधी पड़ रही है। दूसरा विवाह भाव पर सूर्य की सीधी दृष्टि, क्योंकि वो लग्न में बैठे हैं, तो ये जो योग है ये ऐसी स्थिति बनाते हैं कि बातें तो बहुत चलती है विवाह की, रिश्ते की, लेकिन रिश्ता तय होते होते रह जाता है, कोई ना कोई अड़चन आ जाती है। और अभी जो ग्रह दशा है वो आपके पूरी तरीके से विपरीत है, तो थोड़ा सा आप धैर्य बनाए रखिए। इसी वर्ष सितंबर अक्टूबर के महीनों में जो आने वाले महीने हैं इसमें आपका रिश्ता पक्का भी हो जाएगा और नवंबर दिसंबर में विवाह भी हो जाएगा। कुछ छोटे-छोटे उपाय बस आप कर लीजिए। एक तो सूर्य की शांति करवाइए, गुरु ग्रह के जाप करवा लीजिए, बुध ग्रह के सात गुना जाप, और गले में एक पन्ना पहन लीजिए, विवाह भी हो जाएगा और करियर की अड़चने भी दूर हो जाएंगी। तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे, जिससे धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और आपकी मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही साथ एक निवेदन कि श्रावण मास चल रहा है तो वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में करें, जिससे जो प्रकृति है, ये जो भगवती हमारे सामने है, इनकी सेवा होती रहे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।